Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका वेलकम करती हूँ to Arti education world. My dear students, इस वीडियो में हम आपकी class 10 की social science की worksheet number 69 पढ़ेंगे, जिसकी डेट है 24 December 2020। My dear students, आज की इस वीडियो में हम आपका इतिहास का एक टॉपिक है यूरोप में राष्ट्रवाद, जिसको हम पढ़ चुके हैं और आज करने वाले हैं इसकी पुनरावृत्ति वर्कशीट। और जैसे कि आप जानते ही हैं, जब भी हम रिवीजन करते हैं, पुनरावृत्ति करते हैं, तो हम करते हैं बहुत सारे क्वेश्चन आंसर्स आपकी वर्कशीट में। तो आज भी इसी तरीके से हमें करने हैं 10 क्वेश्चन जो आपके लघु या दीर्घ 3 से 5 नंबर वाले हैं। उसके बाद हमें एक अनुच्छेद दिया गया है, उस अनुच्छेद को हमें अच्छे से पढ़ना है और उसमें से फिर हमें 4 क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। लेकिन बच्चों, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें विद नोटिफिकेशन बेल। ठीक है, और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो बच्चों वीडियो को लाइक भी कर दिया करो। काफ़ी मेहनत लगती है, आपकी लेंदी वर्कशीट्स आती हैं आपके लिए वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ आप भी अप्रिशिएट किया करिए। चलिए, पहला क्वेश्चन, फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने फ्रांसीसी लोगों के सामूहिक पहचान की भावना किस प्रकार पैदा की? तो कैसे पैदा की? तो आपको लिखना है, फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान का भाव पैदा करने के लिए फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने कई कदम उठाए। उन्होंने इसके लिए रोमांटिसिज्म का सहारा लिया। रोमांटिसिज्म एक सांस्कृतिक आंदोलन था, ठीक है, जो एक खास तरह की राष्ट्रवादी भावना का विकास करना चाहता था। तो ये हो गया आपके पहले क्वेश्चन का आंसर, राइट। चलिए अब आ जाते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न है नेपोलियन जी के बारे में। नेपोलियन ने प्रशासनिक क्षेत्र में क्रांतिकारी सिद्धांतों का समावेश किया, जिसने पूरी व्यवस्था को अधिक कुशल व तर्कसंगत बना दिया। समीक्षा कीजिए। तो इसका उत्तर हम इस तरीके से करेंगे समीक्षा करते हुए। नेपोलियन ने प्रशासनिक तंत्र को अधिक तर्कसंगत और प्रभावी बनाया। उन्होंने 1804 में नागरिक संहिता बनाई, एक देश एक कानून की स्थापना करी। उसने कानून के समक्ष बराबरी और संपत्ति का अधिकार भी को भी सुरक्षित करा। उसने प्रशासनिक विभागों को सरल बनाया तथा एक समान कर की व्यवस्था कर लोगों की सामंती व्यवस्था को खत्म किया और जन्म पर आधारित विशेषाधिकार भी समाप्त कर दिए। तो ये लिख देंगे आप दूसरे प्रश्न का उत्तर में, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन आपका पूछा है, यूरोप में राष्ट्र के विचार के निर्माण में संस्कृति ने किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो इसका उत्तर आप इस तरीके से लिखेंगे, यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति के योगदान को दर्शाने के लिए तीन उदाहरण हमारे पास हैं।
तीन उदाहरण हैं। एक तो भाषा, भाषा ने पोलैंड में राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लोक संस्कृति, <coughs> सॉरी, जर्मन दार्शनिक योहान गॉटफ्रीड हर्दर धर्म का यह मानना था कि सच्ची जर्मन संस्कृति उसके आम लोगों में नहीं थी। तो ये लिख देंगे आप क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर। ठीक है बच्चों, चलिए come to the next question. Germany में एकीकरण की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। तो लिख दीजिए जर्मनी का एकीकरण। मध्य यूरोप के स्वतंत्र राज्यों प्रशा, बेवरिया, सैक्सोनी आदि को आपस में मिलाकर अठारह सौ अठारह सौ इकहत्तर में एक राष्ट्र राज्य व जर्मन का साम्राज्य का निर्माण किया गया। इसी ऐतिहासिक प्रक्रिया का नाम जर्मनी का एकीकरण है। इससे पहले यह भूभाग जर्मनी 39 राज्यों में बटा हुआ था। ठीक है, जर्मनी का एकीकरण क्या है, ये सब है। इससे पहले ये बहुत सारे राष्ट्र हुआ करते थे। अब आ जाते हैं पांचवा क्वेश्चन, और पांचवा है इटली का एकीकरण, उसकी प्रक्रिया और उसके मार्ग में आने वाली मुख्य बाधाएं। तो चलिए सबसे पहले इटली का एकीकरण लिखते हैं, फिर उसकी बाधाएं। इटली के एकीकरण, जिसे इतालवी भाषा में इल रिसोर्जिमेंतो कहा जा कहते हैं, 19वीं सदी में इटली में एक राजनीतिक और सामाजिक अभियान था जिसने इतालवी प्रायद्वीप के विभिन्न राज्यों को संगठित करके एक इतालवी राष्ट्र बना दिया, और यही है इटली का एकीकरण। अब इसके <coughs> एकीकरण में निम्न बाधाएं थी। अब बाधाएं क्या थी? लोम्बार्डी और वेनेशिया सीधे विदेशी नियंत्रण में थे और मेडना और टस्कनी पर भी ऑस्ट्रिया का अधिकार था। पोप अपने राज्य रोम पर अपना आधिपत्य बनाए रखना चाहता था। इटली उस समय तीन बड़ी राजनीतिक इकाइयों में विभाजित था तथा उसके एकीकरण की प्रक्रिया में बाधा बन रही थी। तो ये सब थी उसकी चुनौतियां या बाधाएं। ठीक है, चलिए अब आते हैं प्रश्न नंबर छः की तरफ। प्रश्न नंबर छः हमसे पूछ रहा है कि ब्रिटेन में राष्ट्र राज्य का निर्माण एक लंबी प्रक्रिया का परिणाम था, चर्चा कीजिए। चलिए चर्चा कर लेते हैं इस बारे में। ब्रिटेन के एकीकरण की प्रक्रिया जर्मनी और इटली से अलग और अनोखी थी। 18वीं सदी से पहले ब्रिटेन की जगह चार स्वतंत्र राष्ट्र हुआ करते थे, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और आयरलैंड। सोलह सौ अड़सठ में ब्रिटेन ने संसदीय राजतंत्र की की स्थापना हुई, है ना, राजतंत्र की स्थापना हुई। 1760 किंगडम का गठन और स्कॉटलैंड का हिस्सा बने और 1801 में आयरलैंड को ब्रिटेन में बलपूर्वक शामिल कर लिया गया। ये है उसकी पूरी प्रक्रिया और ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर छः का आंसर।
प्रश्न नंबर सात पे आते हैं। प्रश्न नंबर सात कह रहा है, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक यूरोपीय देशों का रूप वैसा नहीं था जैसे कि आज है। विभिन्न क्षेत्रों पर अलग अलग वंश के लोग राज करते थे। इन इलाकों में राजतंत्र का शासन हुआ करता था। शासन में आए हुए परिवर्तनों ने लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को जन्म दिया। तो ये थे उत्थान के कारण, ठीक है, ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर सात के उत्तर में। अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर आठ पे। प्रश्न नंबर आठ में आपका क्या पूछा गया है? 1804 के नागरिक संहिता के प्रावधानों का उल्लेख करिए। चलिए बताइए। तो 1804 में नागरिक संहिता के प्रावधानों का उल्लेख सबसे पहले उनके जन्म के आधार पर सभी विशेषाधिकारों का पालन किया। कानून के सामने सभी बराबर हो गए। एक समान कानून, मानकीकृत भार माप, एक सामान्य राष्ट्र मुद्रा के ने एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में माल और पूंजी की आवाजाही और विनिमय की सुविधा प्रदान की। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर नौ, 1830 के दशक के लिए आर्थिक मुसीबतें लाने वाला था। तर्कों से इस कथन की व्याख्या कीजिए। क्यों लाने वाला था आर्थिक मुसीबतें? तो 1830 में के दशक में यूरोप की जनसंख्या में तेजी से वृद्धि हो गई थी, ये परेशानी। बेरोजगारी में बेरोजगारी में बढ़ोतरी हो गई थी, ये भी परेशानी। औद्योगिक विकास हुआ तो औद्योगिक विकास के कारण लघु उद्योग, जो छोटे उद्योग थे, वे बर्बाद हो गए थे। यूरोप के कई हिस्सों में अनाज की कमी का भी सामना करना पड़ा था। तो ये थी हम मुसीबतें, आर्थिक मुसीबतें, पैसे से दिक्कतें। अब आते हैं प्रश्न नंबर दस की तरफ। प्रश्न नंबर दस आपका पूछ रहा है, उन्नीसवीं शताब्दी में महिलाओं का चित्र किस प्रकार राष्ट्रवाद के रूप में परिवर्तित हो गए। आपने देखा था ना पहले जैसे जर्मन को जर्मनिया है ना, इस तरीके से। तो उदाहरण सहित व्याख्या करिए। तो उन्नीसवीं सदी में यूरोपीय राष्ट्रों को नारी के रूप में प्रदर्शित किया गया। इन काल्पनिक रूप को शक्ति और ज्ञान का प्रतीक माना गया। इससे यूरोपीय देशों में राष्ट्रवाद के विकास में मदद मिली। जर्मनी में जर्मेनिया और फ्रांस में मरियान राष्ट्र की रूपक थी। तो ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर दस का उत्तर। अब कर लेते हैं उन अनुच्छेद पढ़ लेते हैं और फिर कर लेते हैं उसके छोटे छोटे से चार क्वेश्चंस। अनुच्छेद है आपका ये। फ्रांसीसी दार्शनिक थे अर्नेस्ट अंसर्ट सॉरी अंसर्ट रेनन। कहाँ के थे? फ्रांस फ्रांस के एक दार्शनिक थे। और क्या टाइम स्पेन था उनका? 1823 से अठारह सौ बानवे। अठारह सौ बयासी में सोबर्न एक यूनिवर्सिटी है, उन्होंने एक व्याख्यान दिया और उन्होंने राष्ट्र की अपनी समझ को बताया कि राष्ट्र क्या होता है, क्या क्या नहीं होता। और बाद में जो इनका व्याख्यान था एक प्रसिद्ध निबंध के रूप में छपा, ठीक है, एक निबंध के रूप में छाप दिया गया इसको। उसके बाद पहले तो उन्होंने अपनी स्पीच दी, उसके बाद उन्होंने ये छपा।
जिसका शीर्षक था क्वेस्ट सी क्यू नेशन, राष्ट्र क्या है। मतलब ये क्योंकि फ्रांसीसी लैंग्वेज है तो आपको क्वेस्ट सी क्यू नेशन, लेकिन इसकी इसकी हिंदी है राष्ट्र क्या है। इस निबंध में रेनन अन्य लोगों द्वारा प्रस्तित प्रस्तावित इस विचार को आलोचना करता है कि राष्ट्र समान भाषा, नस्ल, माम और क्षेत्र से बना है। तो ये इस चीज़ को मना करता है कि राष्ट्र वो होता है। एक राष्ट्र लंबे प्रयासों, त्याग और निष्ठा का चरम बिंदु होता है। क्या बोला इसने? एक राष्ट्र होता है जो बहुत लंबे टाइम तक प्रयास करते हैं, त्याग देते हैं, निष्ठा करते हैं, वो होता है। उससे मिला जो जो भी सफलता होती है वो होता है। शौर्य वीरता से युक्त अतीत महान पुरुषों के नाम और गौरव यह सामाजिक पूंजी होती है एक राष्ट्र की, और जिस पर एक राष्ट्रीय विचार आधारित किया जाता है। अतीत में समान गौरव का होना, वर्तमान में एक समान इच्छा संकल्प का होना तथा साथ मिलकर महान काम करना और आगे ऐसे काम और करने की इच्छा एक जनसमूह होने की यह सबसे जरूरी शर्तें हैं। अतः राष्ट्र एक बड़ी और व्यापक एकता है। इस मतलब वो कहते हैं कि राष्ट्र ऐसा नहीं एक छोटी मोटी चीज़ है, बहुत बड़ी, और आपस में जब लोग मिलजुल के रहते हैं, एक रहते हैं, उसी को राष्ट्र बोला जाता है। और इसका अस्तित्व रोज होने वाला जनमत संग्रह होता है, जो रोज धीरे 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 बनता जाता है, वो सब चीज़ें होती है। प्राय उसके निवासी अगर सलाह लिए जाने का किसी का अधिकार है तो वो निवासी है, क्योंकि अगर सलाह एक राष्ट्र है तो जो सलाह है एक और तो कोई नहीं करेगा, उसके निवासी करेंगे। किसी देश का विलय करने या किसी देश पर उसकी इच्छा के विरुद्ध कब्जा जमाए रखने में एक राष्ट्र के वास्तव में कोई दिलचस्पी होती नहीं है। कि कोई राष्ट्र ये नहीं चाहता कि जो दूसरी जगह उसको क्या करें, दूसरे राष्ट्र को अपने में मिला ले या फिर उस पर कब्जा कर ले। राष्ट्र का अस्तित्व में होना एक अच्छी बात है, बल्कि ये एक ज़रूरत भी होती है। उनका होना स्वतंत्रता की गारंटी होती है, राष्ट्र का होना। और अगर केवल एक कानून और उसका एक का केवल एक मालिक होता है तो स्वतंत्रता नहीं रहती है ना। स्वतंत्रता के लिए बहुत सारे लोगों का होना ज़रूरी है, राइट। चलिए, ये तो पढ़ लिया हमने अनुच्छेद। अब कर लेते हैं इसके चार क्वेश्चन जो इसमें से हमें करने हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है आपका इसमें से, अनसर्ट रेनन कौन थे? तो इसका उत्तर हम इस तरीके से देंगे, अनसर्ट रेनन एक फ्रांसीसी दार्शनिक थे। हमने पढ़ा ऊपर ही सबसे पहली लाइन में यही लिखा है कि अनसर्ट रेनन एक फ्रांसीसी दार्शनिक थे। दूसरा कौन सा क्वेश्चन है, अनसर्ट रेनन के अनुसार राष्ट्र के मुख्य विशेषताएं क्या हैं? तो इसका आंसर हम देंगे, रेनन के अनुसार एक राष्ट्र लंबे प्रयासों, त्याग, निष्ठा और निष्ठा का चरम बिंदु होता है, ये बताया है उन्होंने। और स्वतंत्रता के अस्तित्व के लिए राष्ट्र की क्या भूमिका होती है? तो इसका उत्तर लिख देंगे, स्वतंत्रता के अस्तित्व के लिए सभी लोगों का जनमत संग्रह होना बहुत ज़रूरी है। राष्ट्र सभी को एक समान अधिकार दे दे और सभी को समान दर्जा व कार्य करने की छूट दे। ये हो गया स्वतंत्रता के अस्तित्व के लिए राष्ट्र की भूमिका। अब प्रश्न नंबर चार पूछा है, राष्ट्र को अपने शब्दों में परिभाषित कीजिए। तो बच्चों, ये इसका आंसर हमने यहाँ दिया है। एक सेकेंड। राष्ट्र को अपने शब्दों में हमने, क्योंकि अपने शब्दों में लिखना है, जो आपको लगता है वो लिखिए। राष्ट्र का आशय उन मनुष्य से है जो समान भाषा, धर्म, सभ्यता और संस्कृति के सूत्र में बंधे रहते हैं। तो ये लिख दिया हमने राष्ट्र का अपने शब्दों में परिभाषा। तो बच्चों, ये हो गई आज की आपकी worksheet number sixty nine. Hopefully video आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो बच्चों, जिस बच्चे ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें बच्चों, और अपने सारे दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। थैंक यू बच्चों।